नमस्कार, आप देख रहे हैं वी क्लिक और मैं हूं आपके साथ प्रांजल आर्या। ये कहावत तो आप सबने सुनी ही होगी कि भगवान हर जगह नहीं पहुंच सकता, इसलिए उसने मां बनाई है। मां और बेटे के रिश्ते की बात करें तो दोनों का रिश्ता एक अच्छी सहेली से कम नहीं माना जाता। लेकिन जो शर्मनाक घटना हम आपको बताने जा रहे हैं, उसके बाद मां और बेटी का रिश्ता शर्मसार हो जाएगा। ये घटना है हरियाणा के रेवाड़ी जिले की, जहां एक महिला का एक शख्स के साथ अवैध संबंध था। इस बात की जानकारी उस महिला की 12 साल की बच्ची को हो गई थी, जिसके बाद उस मां ने अपनी 12 साल की बच्ची को भी अपने प्रेमी के हवाले कर दिया, अपने प्रेमी को सौंप दिया, जिसके बाद उसकी प्रेमी ने उस 12 साल की बच्ची का भी यौन शोषण किया। बाद में उस बच्ची को डराया गया, धमकाया गया कि वो इस बारे में किसी को ना बताए। डर की वजह से उस नाबालिग ने इस बात की जानकारी किसी को नहीं दी। लेकिन जब उसके पिता को इस बात की सच्चाई का पता चला तो उसके पिता ने पुलिस में जाके इसकी शिकायत दर्ज की। पुलिस ने आरोपी मां के साथ उसके प्रेमी को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस में शिकायत दर्ज करवाते हुए उस महिला के पति ने बताया कि ये युवक उनके पड़ोस में ही रहता है और इस युवक के साथ उसकी पत्नी के अवैध संबंध हैं। जब इस बारे में उसको पता चला तो उसने अपनी पत्नी को धमकाया भी। इसके साथ ही उसकी बच्ची ने भी, 12 साल की जो नाबालिग बेटी है, उसने भी इन दोनों को एक साथ देखा। जब उनको इस बारे में पता चला तो उस युवक ने उसकी बेटी के साथ दुष्कर्म किया। बेटी को डराया कि उसको जान से मार दिया जाएगा अगर उसने ये बात किसी को बताई। लेकिन अपनी बेटी को गुमसुम देख उसके पिता ने जब उससे बातचीत की तो उस 12 साल की नाबालिग ने अपनी सारी आप बीती अपने पिता को बता दी। इस सच्चाई का पता लगने के बाद उसके पिता थाना पहुंचे, जहां पर उन्होंने पुलिस को इस मामले की जानकारी दी। पुलिस ने उस नाबालिग का मेडिकल टेस्ट करवाया, शिकायत दर्ज की और उसकी आरोपी मां के साथ उसके प्रेमी को गिरफ्तार कर लिया गया। फिलहाल के लिए हमारी इस खबर में इतना ही। और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए वी क्लिक। इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे इस वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।